नमस्कार आप सभी को। इस सेशन में हम सीखेंगे कैलकुलेटिव डीआई को सेकंडों में कैसे सॉल्व करें, राइट। सवाल कुछ इस तरीके से है, हमें पांच विलेजेस की टोटल पॉपुलेशन दी गई है और उनमें इंडिविजुअल विलेजेस की पॉपुलेशन का डिस्ट्रीब्यूशन डिग्री के फॉर्म में दिया गया एक पाई चार्ट में, और हर एक विलेज में परसेंटेज ऑफ मेल्स क्या है वो भी हमें एक दिया गया है टेबल में, राइट। सवाल हमसे पूछा गया what is the overall percentage of males in all the villages taken together, सारे विलेजेस में मिलाकर टोटल मेल्स का परसेंटेज क्या है, राइट। तो कई बार एग्जामिनर आपके अरिथमेटिक के कॉन्सेप्ट टेस्ट करता है डीआई के सवाल में, राइट। तो ये कुछ उसी तरीके का सवाल है, डेटा भी फिर उसी तरीके से दिया जाता है। अगर आप इसको बेसिक तरीके से कर, करने में मतलब स्टार्ट किया आपने करना तो कैसे करोगे? तो कुछ लोग कहेंगे सर डिग्री वैल्यू को परसेंटेज में कन्वर्ट कर लेते हैं, तीन सौ साठ डिग्री बराबर सौ परसेंट होता है, तो एक डिग्री बराबर सौ बटा तीन सौ साठ यानी पांच बटा अठारह, और सबको पांच बटा अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे परसेंटेज वैल्यू आएगी, ठीक है वो आ गई। अब हर एक विलेज के लिए आप पॉपुलेशन निकालोगे, यानी लेट सपोज इसमें आया पंद्रह परसेंट तो इसका पंद्रह परसेंट निकालोगे, इसका आया बीस परसेंट, इसका बीस परसेंट निकालोगे, और फिर उनमें से ये परसेंटेज निकालोगे। और ये परसेंटेज निकालने में समस्या ये है कि ये जो वैल्यू है ना वो बड़ी अलग टाइप की वैल्यू है, है ना, मतलब पॉइंट पॉइंट में दी गई है वैल्यू, उतनी आसान नहीं है। तो इस तरीके से अगर आप करना शुरू करोगे तो ये पूरा जीवन निकल जाएगा पर एक एग्जाम नहीं निकलेगा, राइट। तो ऐसे नहीं करना हमको, कैसे करना है देखो, हमें सबसे पहले पाई चार्ट में देखना है कि इनका डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से, डिस्ट्रीब्यूशन मतलब इनका रेशियो क्या है। डिग्री में जो वैल्यू दी जाती है अक्सर वो अट्ठारह का मल्टीपल होती है, सारी की सारी वैल्यू आपको अट्ठारह का मल्टीपल दिखाई दे रही है। तो अगर मैं इनको अट्ठारह से काटूंगा तो अट्ठारह इंटू तीन चौवन, अट्ठारह इंटू चार बहत्तर, अट्ठारह इंटू पांच नब्बे, अट्ठारह इंटू दो छत्तीस और अट्ठारह इंटू छह एक सौ आठ। तो इनका रेशियो मुझे मिल गया, राइट। तो अगर मुझे रेशियो मिल गया तो रेशियो क्या है, three four five two six, ratio है इनका three four five two six, this is the ratio of these values. और इनमें जो परसेंटेज ऑफ मेल्स है वो वैल्यू हमें दी गई है ये, तो वैल्यू क्या है fifty six point five percent, fifty six point five percent, right, fifty nine point five percent, right, sixty point five percent, next is sixty two point five percent and the next value is forty six point five percent, right. ये वैल्यूज है, है ना। अब इसको आप एक वेटेड एवरेज के सवाल की तरह कंसीडर करो, भूल जाओ कि टोटल क्या था, उसकी जरूरत भी नहीं है। ये टोटल नहीं भी दिया गया हो तब भी तो हमें सिर्फ परसेंटेज ही निकालना है ना, टोटल की कोई जरूरत नहीं है। अगर मैं यहाँ वेटेड एवरेज लगाऊंगा तो N one into A one plus N two into A two plus N three into A three, इनका मल्टीप्लाई इनका मल्टीप्लाई डिवाइडेड बाई टोटल, ये कर दूंगा N one plus N two plus N three.
राइट। तो उसमें भी ये कैलकुलेटिव है क्योंकि ये वैल्यू पॉइंट में है, तो उसमें भी हम थोड़ा सा और डीप में जाते हैं और डेप्थ में जाते हैं और इसमें लगाते हैं डेविएशन अप्रोच। डेविएशन अप्रोच में हम क्या करते हैं कि इनमें से हम कोई भी वैल्यू पकड़ लें, कोई भी एक वैल्यू आप उठा लो जो आपका मन करे, इनके अलावा भी कोई वैल्यू उठा सकते हो, लेकिन इनमें से कोई वैल्यू एक उठाओगे तो फायदा है, है ना। तो लेट सपोज मैं 56.5 ही उठा लेता हूं, तो मेरा आंसर 56.5 प्लस समथिंग है, है ना, 56.5 प्लस समथिंग हुआ। अब इनसे डेविएशन देखता हूं, ये वैल्यू तो 56.5 से 56.5 के बराबर ही है, मतलब डेविएशन जीरो है, तो इसको तो कंसीडर नहीं करना। ये वैल्यू इससे तीन ज्यादा है, तो हम क्या करेंगे, तीन एक्स्ट्रा है ना, तो इसको तीन, तीन इंटू चार कर दिया बारह, प्लस ये वैल्यू इससे चार ज्यादा है तो चार इंटू पांच कर दिया बीस, प्लस ये वैल्यू इससे कितनी ज्यादा है, छह ज्यादा है, छह इंटू दो कर दिया बारह, और ये वैल्यू इससे कम है, कितनी कम है, दस कम है, तो minus ten into six minus sixty, और डिवाइडेड बाई what, इन सबका सम, इन सबका सम क्या है, छह और दो आठ और पांच तेरह और सात बीस, इन सबका सम है बीस। तो यही मेरा फाइनल आंसर होगा। तो करूंगा क्या, बारह बारह चौबीस और बीस चौवालीस, forty four minus sixty is what, minus sixteen, तो माइनस सोलह बटा बीस यानी कि आठ बटा दस यानी कि पॉइंट एट, तो माइनस पॉइंट एट आया ये डेविएशन, राइट। तो मेरा जो आंसर होगा वो fifty six point five minus point eight हुआ, right. So that is nothing but fifty, fifty five point seven, ठीक है, fifty five point seven percent. So answer is option C. अच्छा, उससे पहले हम कुछ ऑप्शन तो वैसे ही एलिमिनेट कर सकते थे। कैसे? देखो, जो भी ओवरऑल आएगा वो हमेशा मिनिमम और मैक्सिमम के बीच में ही आएगा। Here the minimum value is 46.5 and the maximum value is 62.5, ये मैक्सिमम है। तो जो भी ऑप्शन होना चाहिए वो 46.5 से बड़ा होना चाहिए, तो यानी कि ये नहीं हो सकता। और ये जो ऑप्शन है वो 62.5 से बड़ा है, मतलब मैक्सिमम से ही बड़ा है, तो ये, ये भी आउट ऑफ रेंज है। तो ए और बी तो वैसे ही एलिमिनेट हो गए थे, है ना। क्या पता कि चार एलिमिनेट हो जाते, लेकिन चार तो एलिमिनेट हो नहीं रहे, ये तीनों तो इस रेंज में है, तो इसलिए हमको सॉल्व तो इसको करना ही पड़ेगा, ठीक है। लेकिन कुछ ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं हम रेंज को देखकर। तो आंसर is 55.7%। तो जो सवाल आपका बहुत समय ले जाता एक्चुअल कैलकुलेशन में, उसको हमने वेटेड एवरेज और उसमें भी डेविएशन वाली अप्रोच से सेकंडों में सॉल्व किया। अब बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की, और भी सवाल देखते हैं इस पर। What is the ratio of number of females in village B and D together, ठीक है, B and D respectively, not together. तो बी में अगर मैं नंबर ऑफ फीमेल्स की बात करूं तो ये भी सवाल रेशियो से बन जाएगा, इसमें भी मुझे टोटल को कंसीडर करने की जरूरत नहीं है। बात हो रही है बी और डी की, so this is B and this is D, right, this is D. तो अगर हम बी और डी की बात करें तो 72 डिग्री और 36 डिग्री, तो टोटल पॉपुलेशन का जो रेशियो है वो है टू इज टू वन। इसकी पॉपुलेशन है 2 और इसकी पॉपुलेशन है 1, ये टोटल पॉपुलेशन का रेशियो है। अब इसमें से हमें चाहिए फीमेल की पॉपुलेशन, जबकि हमें दिया गया है परसेंटेज ऑफ मेल्स। तो फीमेल कैसे निकालेंगे, 100 में से माइनस कर दो। तो 100 में से अगर मैं इसको माइनस करूंगा तो कितना आएगा, अगर 100 में से माइनस किया तो कितना बचा 40.5, राइट। और 100 में से इसको अगर माइनस किया तो कितना बचेगा 37.5, राइट, 37.5, ठीक है। तो अगर मैं इनका रेशियो निकालूंगा, देखो इसका डबल किया तो 81 और ये हो गया 37.5, तो दोनों तरफ फिर से डबल कर दो ताकि 0.5 हट जाए। तो डबल किया तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 162 और ये हो जाएगा, इसका डबल होता है 75। तीन से काट सकते हैं 25 बार और तीन से काट सकते हैं इसको fifty four times. So answer is fifty four is to twenty five, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट है। ठीक, चलिए और देखो आगे, what is the ratio of ratio of number of males in village A and B taken together to that in D। तो इसमें बहुत सारे लोग गलती कर सकते हैं, देखो ध्यान से समझना बात को। Ratio of number of males in A and B taken together, तो आपको यहां पर इसको ऐड नहीं करना है because दोनों में मेल्स का परसेंटेज अलग अलग है, ए एंड बी में मेल्स का परसेंटेज अलग अलग है, राइट। अगर ये परसेंटेज सेम होता तो हम इनको ऐड कर सकते थे, लेकिन ये सेम नहीं है, ये अलग अलग है। तो अलग अलग है, ठीक है, अलग अलग है, लेकिन हम इनका रेशियो तो ले ही सकते हैं ना अल्टीमेटली। तो अगर मैं इनका रेशियो लूंगा तो ए एंड बी, देखो मैंने 18 से इसको काटा तीन बार, 18 से काटा चार बार, राइट। और डी की बात हो रही है तो मतलब डी की वैल्यू है ये 18 से कट गई है दो बार, तो तीन इंटू क्या करेंगे इसका परसेंटेज, three into fifty six point five, fifty six point five plus अगर बी की बात करें तो four into fifty nine point five, four into fifty nine point five, ये हो गया total number of males in A and B, ठीक है। और डी में क्या हो गया, डी में हो गया two into sixty two point five percent, two into sixty two point five. सारा गेम रेशियो का है, एक्चुअल वैल्यू कहीं भी कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। अब बस इसको कैंसिल करना है, तो देखो कैसे कर सकते हैं हम। सबसे पहले हम पॉइंट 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 तो काट ही देंगे, पॉइंट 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 से पॉइंट कट गया। अभी हम चाहें तो इसको पांच से कैंसिल कर सकते हैं, पांच से इसको कैंसिल किया तो 125 बार कटेगा, पांच से इसको कैंसिल किया तो 119 टाइम्स, और पांच से कैंसिल किया तो 113 टाइम्स। अब तो आराम से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये हो गया 339 प्लस ये कितना हो गया 476, और ये क्या हो गया देखो 250, राइट। इन दोनों को ऐड किया तो नौ और छह कितना हो गया 15, कैरी हो गया एक, सात और तीन दस और एक ग्यारह, कैरी हो गया एक, ये हो गया आठ, आठ सौ पंद्रह टू फिफ्टी। अगर मैं इसको पांच से फिर काट दूं तो 50 बार कटेगा, पांच से कटेगा 160 प्लस तीन एक सौ तिरसठ, one sixty three to fifty is correct answer, that means option C. Clear है, राइट। तो ऐसे आपको डीआई में अप्रोच सीखनी है और सवालों को एक्चुअल कैलकुलेशन अवॉइड करते हुए जहां जहां पॉसिबल है रेशियो से सॉल्व करना सीखना है, तब आप कम समय में सवालों को सॉल्व कर पाओगे, राइट। तो उम्मीद करता हूं टेक्निक आपको समझ आई होगी। तो अगर एक सवाल होमवर्क में दे दिया जाए तो कैसा रहे? तो उम्मीद करता हूं सभी लोग इसको सॉल्व करेंगे और जो अप्रोच आपको फर्स्ट क्वेश्चन में सिखाई थी उसको यहाँ पर अप्लाई करेंगे और सवाल को देखेंगे कि आप पांच सेकंड में आराम से सॉल्व कर सकते हो, बड़े आराम से, ठीक है, जो फर्स्ट क्वेश्चन वाली अप्रोच है उससे, ठीक है। What is the percentage of females in village B and D taken together? तो जल्दी से अपना अपना आंसर जो है कमेंट कीजिए। ये भी बताइए कि सेशन आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.